बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने हमें अपनी छठी प्रतिज्ञा दिलाते हुए उसमें कहा है कि मैं श्राद्ध कभी नहीं करूंगा और नहीं कभी पिंडदान करूंगा। आखिर ये श्राद्ध और पिंडदान हैं क्या? मैं मानता हूं हम में से बहुत लोग इसको करते हैं, लेकिन कई बार सोचते नहीं हैं। ये हमारा दुर्भाग्य है, हम सोचते नहीं हैं कि हम कर क्या रहे हैं, हमें करना क्या चाहिए। हर साल श्राद्ध हम करते हैं। श्राद्ध उनके लिए करते हैं कि जो हमारे बुजुर्ग, जो हमारे परिवार के लोग अब इस दुनिया में नहीं हैं, वो दिवंगत हो चुके हैं, निधन उनका हो गया, तो हर साल हम उनको याद करते हैं और श्राद्ध के रूप में एक परंपरा है, एक प्रक्रिया है जिसको हम मनाए चले जाते हैं। ये श्राद्ध हम जब करते हैं तो उसके लिए देखा होगा आपने घरों में कि जब ये श्राद्ध आते हैं, करीब पंद्रह दिन का उनका पूरा पीरियड होता है। उस पीरियड में हर दिन कि भाई इस दिन हमारे दादाजी, इस दिन हमारे जो है परदादा जी, इस दिन हमारी दादी, इस दिन हमारी जो पिताजी, इनका जो देहांत हुआ था, तो उसके उसमें हम श्राद्ध मनाते हैं और उसमें हम खीर पूड़ी वगैरह जो भी पकवान बनाते हैं और फिर उनको ऊपर ले जाके कौवों को हम वो खिलाते हैं। ये एक परंपरा है। ये वही जैसे और सारे के सारे जो ढकोसले हैं, जो कुरीतियां हैं, जो ब्राह्मणवाद ने बना रखी हैं, हिंदू धर्म का एक अभिन्न अंग है, ये भी उसी का एक हिस्सा है। तो हम कौवों को खिलाते हैं, क्या हमारे पूर्वज कौवों के रूप में आते हैं जो हम उन्हें ये खाने खिला रहे हैं? क्या हमारे पूर्वज एक पक्षी के रूप में उन्होंने जन्म ले लिया है जिसके लिए हम ये मना रहे हैं? और ये जो परंपरा है, हम इसको बिना जाने, बिना सोचे, बिना समझे मनाए चले जा रहे हैं। लेकिन अगर हम इसको मनाते हैं तो हम ब्राह्मण धर्म को मानते हैं, ब्राह्मणवाद को मानते हैं, हिंदू धर्म को मानते हैं। और अगर हम हिंदू धर्म को मानते हैं तो निश्चित रूप से हम परम पूज्य बोधिसत्व बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को नहीं मानते। अगर हम उन्हें मानते तो उनकी आज्ञाओं का, उनके आदेशों का, उनकी शिक्षाओं का पालन करते और कम से कम बुद्धि से तो सोचते कि क्या हमारे पूर्वज कौवों के रूप में आ रहे हैं जिसमें जिन्हें हम खिला रहे हैं। कोई तर्क, कोई एक लॉजिक कुछ तो होना चाहिए हम जो भी काम कर रहे हैं उसके उसमें। और हम इसको बिना सोचे समझे आंखों पे पट्टी बांध के मनाए चले जा रहे हैं। सालों साल हम ये सब करे जा ले जा रहे हैं।
तो इस तरह से हम चाहे न चाहे अनजाने में ब्राह्मणवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। इसीलिए बाबा साहब ने कहा कि मैं कभी भी श्राद्ध नहीं करूँगा। इसका कोई साइंटिफिक, कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है, इसका कोई तार्किक आधार नहीं है। ठीक इसी तरह से पिंडदान, कि मैं यहाँ पिंडदान करूँगा। कई बार लोग कहते हैं कि गया में पिंडदान करके आए, वहाँ पे एक जगह है। कई बार लोग बनारस में पिंडदान करके आए। मरने के बाद हम अपने बुजुर्गों का पिंडदान करते हैं या अपने परिवार के लोग जो मर जाते हैं उनका पिंडदान करते हैं। यह भी ब्राह्मणवाद का, हिंदू धर्म का एक ढकोसला है, एक जाल है, जिसको हम बिना सोचे समझे माने चले जाते हैं। क्या मतलब है इसका पिंडदान का? ब्राह्मणवाद कहता है कि अगर हम गया में पिंडदान करें या बनारस में पिंडदान करें या हम अपने बुजुर्गों का हर साल पिंडदान करते हैं तो उन्हें स्वर्ग मिलता है। कभी देखा है किसी ने स्वर्ग? कभी देखा है किसी ने नर्क? ये स्वर्ग, नर्क, मोक्ष, ये सारे के सारे सब कुछ यही इसी धरती पर लोगों को दिखाई देते हैं। हमारी आँखें हम नहीं खोलते, इसलिए हमें दिखाई नहीं देते। अरे एक इंसान अगर सही तरीके से जी पा रहा है, वो बिना किसी दुख दर्द के जी पा रहा है, तो हम उसे कह सकते हैं कि वो स्वर्ग है। और अगर इंसान बुरी तरह से यहाँ पे जी रहा है, नरक जिसे हम बोलते हैं, जो व्यक्ति बुरे कर्म कर रहा है, उसे खाने के लिए ढंग से नहीं है, पहनने के लिए ढंग से नहीं है, बीमारियों से ग्रस्त है, रोगों से ग्रस्त है, वो नरक का जीवन है। जिसका लोग सम्मान नहीं करते, अपमान जिस हर पल पा रहा है, वो नरक का जीवन है। यही तो स्वर्ग और नरक है। लेकिन इस दुनिया से अलग कहीं कोई स्वर्ग नरक हो सकता है, ये केवल और केवल ब्राह्मणवाद और हिंदू धर्म की कल्पना है, किसी और की नहीं है। तो मरने के बाद हमारे बुजुर्गों को स्वर्ग मिलेगा, ये जो हमें एक तरह से हिंदू ने, हिंदू धर्म ने, ब्राह्मणवाद ने हमें सिखाया है, ये मात्र एक षड्यंत्र है हमें गुलाम बनाए रखने का। इसके माध्यम से हम पैसे खर्च करते हैं। ये जो पैसा खर्च करते हैं हम हर साल श्राद्ध पर, हम इस पर पिंडदान पर, इसका किसको फायदा होता है? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। इस दुनिया में सही मायने में देखा जाए तो जिसे हम भौतिक सुख दुख की जिसकी बात करते हैं, सुख सुविधाओं की बात करते हैं, उसके लिए आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होनी चाहिए। और हर साल आपको लगा दिया ठिकाने कि बस ये पिंडदान किए जाओ, आप ये जो है श्राद्ध किए जाओ, तो उसमें पैसा खर्च होता है। पैसा जाता किसके पास है? इस पैसे से जो सामान खरीद के लाते हैं उससे बनिए का भला होता है। जो पैसा आप मंदिरों में चढ़ाते हैं, जो पंडों को देते हैं, उससे ब्राह्मण का भला होता है। तो आपका पैसा है और आप अपना पैसा इसी तरह से इस षड्यंत्र के माध्यम से बिना सोचे समझे ब्राह्मण और बनिए के हाथ में दिए चले जा रहे हैं। तो भला किसका हो रहा? उनका, आपका नहीं हो रहा। इसलिए इन सब चीजों से आपको बचाएँ।
आप इन सब चीजों से दूर रहें। अपना पैसा अपने परिवार, अपने बच्चों की खुशहाली के लिए, अपनी खुशहाली के लिए इस्तेमाल करें। उस षड्यंत्र से बचाने के लिए बाबा साहब ने कहा कि मैं कभी श्राद्ध नहीं करूंगा और मैं कभी पिंडदान नहीं करूंगा। तो हमें भी बाबा साहब की इन बातों को गहराई से सोचना चाहिए और उन पर अमल करना चाहिए। साथियों, हजारों साल तक ये शूद्र समाज, करोड़ों की संख्या में लोग नरक से भी बदतर जीवन जीते रहे यहां पर, सब इस षड्यंत्र के कारण। इनमें से कहीं कोई भी अगर कोई स्वर्ग था तो यह केवल उन्हीं के लिए था, ब्राह्मणों के लिए, क्षत्रियों के लिए या वैश्य समाज के लिए, सारा सब कुछ उन्हीं के लिए था। और हमारे हिस्से में केवल और केवल इन तीनों की सेवा करना। ये जो षड्यंत्र था इसे तोड़ने के लिए, इसे खत्म करने के लिए और जाल से हमें बचाने के लिए ही बाबा साहब ने कहा कि मैं कभी श्राद्ध नहीं करूंगा और कभी भी पिंडदान नहीं करूंगा। तो हमें बाबा साहब के अगर हम अनुयायी हैं तो हमें मानना चाहिए, हमें जानना चाहिए और उनकी शिक्षाओं का, उनके आदेशों का हमें पालन करना चाहिए। ये हम अपने भले के लिए कर रहे हैं, किसी और के लिए नहीं। इससे सिर्फ और सिर्फ हमारा भला होगा, उस गरीब समाज का भला होगा जिसका पैसा इस षड्यंत्र के माध्यम से ब्राह्मणवाद की भेंट चढ़ जाता है।